नमस्कार, Trend in Commodities के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं Tarun Satsangi कमोडिटी मार्केट की पांच बड़ी खबरों के साथ साथ कमोडिटी आउटलुक सेगमेंट के अंदर चीनी के बारे में डिटेल में चर्चा करूंगा। तो आइए जानते हैं क्या है इस समय की पांच बड़ी खबरें कमोडिटी मार्केट की। Jeera में जबरदस्त तेजी, एक हफ्ते में 11% का उछाल। भाव 39,800 प्रति क्विंटल के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच चुके हैं। इस साल हमने Jeera के अंदर अब तक 25% का उछाल आते हुए देखा है। बता दें कि लास्ट ईयर भी Jeera ने 90% से ज्यादा की तेजी दी थी। मार्च में जो बेमौसम बारिश हुई उससे राजस्थान के कई इलाकों और गुजरात के कुछ इलाकों में फसल खराब होने का अनुमान है, जिसकी वजह से हमने लगातार Jeera का उत्पादन इस साल कम होने का अनुमान लगाया है। उत्पादन जो पहले की मानना था कि 75 लाख बोरी हो सकता है, अभी रिसेंट बारिश से 8 से 10% प्रोडक्शन कट हो सकता है और उत्पादन अराउंड 65 लाख बोरी के आसपास रहेगा, जो कि 3,21,000 टन है। आसमान छूते भावों से शायद मांग में कुछ कमी आए, तेजी बरकरार रहेगी या नहीं, या ये कोई बबल फॉर्म हो रहा है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन सप्लाई की किल्लत के चलते डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मार्केट में डिमांड काफी मजबूत है। कम सप्लाई के चलते मूंगफली में तेजी जारी, एक हफ्ते में 3% से ज्यादा की तेजी देखी गई है। 2023 में अब तक हमने देखा है कि पीनट्स के प्राइसेस के अंदर 10% से ज्यादा का तेजी आया है। वहीं अगर हम बात करते हैं इस क्रॉप ईयर की, तो इस क्रॉप ईयर के अंदर प्रोडक्शन लास्ट ईयर के कंपैरिजन में 16% कम था, जिसकी वजह से हमने इस क्रॉप ईयर के अंदर अब तक 50% से ज्यादा का रिटर्न इस काउंटर में आते हुए देखा है। आगे भी इस काउंटर में तेजी बनी रहने की संभावना है। आवक बढ़ने से मक्का के प्राइस में आई भारी गिरावट। एक हफ्ते में बिहार के अंदर पूर्णिया में 7% से ज्यादा का प्राइस में करेक्शन। रबी में मक्का का उत्पादन 11 मिलियन मैट्रिक टन रह सकता है, जो कि लास्ट रबी सीजन के कंपैरिजन में हायर है। साथ ही अगर हम मांग की बात करते हैं तो इस वर्ष के अंदर मांग के अंदर हम 1.1 MMT का गिरावट आते हुए देखेंगे लास्ट ईयर के कंपैरिजन में। स्टॉक टू यूज रेशियो सितंबर के एंड में इस वर्ष जो रहेगा इस क्रॉप ईयर के लिए वो 11.1% रहेगा, जबकि लास्ट ईयर 7.36% था, जिसका मतलब है मार्केट में इनफ सप्लाई है। साइमल्टेनियसली जिस तरीके से गेहूं के भाव लुढ़के हैं, उससे भी मक्का के भावों में दबाव देखने को मिला है। गर्मी आने से पहले ही चीनी में आई तेजी, एक हफ्ते में 2.5% की बढ़ावट। मजबूत मांग और कम सप्लाई के कारण आई है तेजी। वहीं इंटरनेशनल मार्केट में भी सेम रुख है। न्यूयॉर्क में के अंदर 6.5 साल के हाईएस्ट लेवल पर है शुगर, वहीं लंदन के अंदर 10.5 साल के हाईएस्ट लेवल पर भाव पहुंच चुके हैं। बढ़ती आवक, घटते दाम, गेहूं के भाव MSP के बहुत करीब।
जिस तरीके से बेमौसम बारिश हुई उसकी वजह से फसल की क्वालिटी जरूर खराब हुई है। ऐसा माना जाता है कि 8 to 10 million metric ton crop inferior quality का रहेगा, लेकिन उत्पादन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। उत्पादन इस वर्ष 108 MMT रहने की संभावना है। मंडियों में आवक बढ़ चुकी है, जहां कोटा में करीबन 1.5 लाख बोरी का अराइवल है पर डे का, वहीं इंदौर के अंदर हमने देखा है 40,000 बोरी का अराइवल्स है। और सप्लाई नॉर्थ इंडिया, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश से भी अगले हफ्ते से बढ़ेगी, तो उसके चलते भी हम प्राइस में और गिरावट आते हुए देखेंगे। सरकार ने प्रोक्योरमेंट चालू कर दिया है, जो कि डिमांड साइड के लिए एक अच्छी खबर है। सरकार का इस साल का प्रोक्योरमेंट टारगेट है 34.15 मिलियन मैट्रिक टन, जो कि इस साल अचीव होते हुए नजर आता है। आइए अब कमोडिटी आउटलुक सेगमेंट के अंदर हम चर्चा करते हैं शुगर के बारे में। जी हाँ, शुगर में हमने गर्मी आने से पहले ही तेजी आते हुए देखी है। भाव एक हफ्ते में 2.5% से ज्यादा बढ़ चुके हैं। बता दें इस क्रॉप ईयर के अंदर जो शुगर का उत्पादन रहेगा वो 3 मिलियन मैट्रिक टन घटकर 33.5 मिलियन मैट्रिक टन रहने की संभावना है। कम उत्पादन के चलते प्राइस को सपोर्ट मिला है। साइमल्टेनियसली जो एथेनॉल में डाइवर्जन होता है वो इस साल बढ़ेगा और बढ़कर वो 4.5 मिलियन मैट्रिक टन रहेगा। अगर हम बात करते हैं डोमेस्टिक डिमांड की, तो इस वर्ष जो डिमांड है वो काफी स्ट्रांग है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में, और आकलन किया गया है 29 मिलियन मैट्रिक टन का। अगर एक्सपोर्ट की बात करते हैं तो अब तक इंडिया से 6 मिलियन मैट्रिक टन का एक्सपोर्ट हो चुका है और अभी सरकार फर्दर अलाउ करेगी नहीं करेगी वो डोमेस्टिक अवेलेबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर हम क्रॉप ईयर के एंड में क्लोजिंग स्टॉक की बात करते हैं तो स्टीपली डाउन रहेगा 1 मिलियन मैट्रिक टन, जो कि लास्ट ईयर के कंपैरिजन में काफी कम है। Last year 7 million metric ton था क्लोजिंग स्टॉक। मजबूत मांग और कम सप्लाई के कारण तेजी बने रहने के आसार हैं। आने वाले दिनों के अंदर हो सकता है कि शुगर के भाव 4000 रुपए प्रति क्विंटल के ऊपर चले जाएं। और ये हमको नहीं भूलना चाहिए, ये साल अगर एल नीनो का साल होता है तो इससे भारत और ब्राजील दोनों का उत्पादन प्रभावित हो सकता है। भारत ब्राजील के बाद में सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है शुगर का। अगर एल नीनो पैटर्न अकर होता है तो जहां एक तरफ हम ब्राजील के अंदर हैवी रेनफॉल देखेंगे, वहीं दूसरी तरफ हम इंडिया के अंदर ड्रॉट देखेंगे, जो कि शुगर के आउटपुट को नेगेटिवली इंपैक्ट कर सकता है। सो इन सब तनातनी के बीच में हमने शुगर के भाव के अंदर एक हफ्ते के अंदर तेजी आते हुए देखी है। बाकी अगले 3 महीने कैसे रहेंगे वो ड्राइव करेगा एग्जैक्टली मानसून के फ्रंट से क्या न्यूज आती है, क्योंकि सप्लाई तो ऑलरेडी टाइट है। अगर मानसून जैसा कि बताया जा रहा है डेफिसिट रहेगा लास्ट ईयर के कंपैरिजन में, ऐसा पैन आउट होता है तो सर्टेनली प्रीमियम ऐड होगा शुगर के प्राइसेस के अंदर भी। Trend in Commodities के आज के एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में फिर हम आएंगे किसी कमोडिटी के डिटेल एनालिसिस के साथ, कमोडिटी मार्केट की 5 बड़ी खबरों को लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।